हे एवरीवन, सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vedic culture की। अब बात सबसे पहले ये बात करते हैं कि Vedic culture था किस पीरियड के ड्यूरिंग फ्लरिश हुआ। तो ठीक है, ये फ्लरिश हुआ 1500 बीसी से लेकर 600 बीसी तक हमारा Vedic culture चला। ठीक है, अब Vedic culture जो है मेजरली दो पार्ट में डिवाइड होता है। एक होता है early Vedic period and next one is later Vedic period. And जो अगर बात करें कि अर्ली Vedic period कब होता है, तो ये होता है वन फिफ्टीन हंड्रेड बी सी से लेकर वन थाउजेंड बी सी तक। एंड बात करें अगर लेटर Vedic Vedic period की, तो ये होता है वन थाउजेंड बी सी से लेकर सिक्स हंड्रेड बी सी तक। आइए अब हम पढ़ लेते हैं क्या है। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं who live during Vedic period. Vedic period में कौन कौन से लोग रहते थे, तो यहाँ आर्यंस नामक लोग रहते थे। अब ये आर्यंस कौन थे? ये ये आर्यंस थे people who migrated from Central Asia, Central Asia से माइग्रेट होके आए थे। और हमारे हमारे यहाँ कब सेटल डाउन हुए, ये कौन सी जगह पे सेटल हुए, ये हुए सप्त सिंधु नामक जगह पे, जिसको हम पंजाब भी कहते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हमारे पास जो Vedic literature है, major four major Vedic literature हमारे पास अवेलेबल हैं, वो है Vedas, ब्राह्मण्स, आर्यंकास एंड उपनिषद। ये चार मेजर Vedic literature हमारे पास अवेलेबल हैं। अब बात करें कि what are Vedas, तो ये क्या है, कंपोजिशन ऑफ हिम्स, यानी कि जो रिलीजियस टेक्स्ट है, यानी कि जो भजन हो गए, मंत्र, ये सारी चीज़ों का कंपोजिशन है Vedas. ठीक है, अगर बात करें कि what are Brahmanas, तो ये ऐसे टेक्स्ट हैं, ऐसे लिटरेचर्स हैं हमारे पास जो क्या एक्सप्लेन करते हैं, जो हिम्स दिए गए हैं Vedas में उनको एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, बात करें अगर आर्यंकास क्या है, तो ये क्या है, फॉरेस्ट टेक्स्ट है। इन टेक्स्ट में हमें ये बताया गया है कि what are forest life, मतलब जो लोग जंगल में जाके अपनी शिक्षा ग्रहण करते हैं उनकी लाइफ वगैरह के बारे में आर्यंकास में बताया गया है। एंड उपनिषद क्या है, एक फिलोसफल फिलोसफिकल टेस्ट टेक्स्ट हैं जो, और उपनिषद वर्ड का मीनिंग क्या होता है कि अपने गुरु के सामने बैठकर उनसे शिक्षा ग्रहण करना उपनिषद का रियल मीनिंग होता है। ठीक है, अब इन चारों Vedic literature में हमें सिर्फ पढ़ना है Vedas के बारे में।
ठीक है, जो Vedas हैं हमारे चार मेजर उसमें डिवाइड हैं, ये हमारे पास चार अवेलेबल हैं। पहला है rigved, second is Samaveda, third is Yajurveda and fourth one is Atharva Veda. ठीक है, अब बात करें कि rigved क्या है, तो rigved में क्या है, collection of hymns and lyrics का कंपोजिशन है इसमें ऋग्वेदा में। बात करें अगर Samveda की, तो ये क्या है, book of chants, means chants क्या होते हैं, मंत्र का कलेक्शन इस Samveda में दिया गया है। ठीक है, बात करें अगर what is yajurveda, तो it is the book of sacrificial sacrificial prayers. So sacrifice की प्रेयर्स के बारे में इस टेक्स्ट में बताया गया है। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं अगर Atharva Veda की बात करें तो it is the book of magical formula, यानी कि जो टोने टोटके वाली चीज़ें हैं, जो भी मैजिकल फॉर्मूला है वो इस बुक की में बताया गया है। ठीक है, अब ये तो हो गया बेसिक्स। अब आइए जान लेते हैं इस टॉपिक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो पूछा जाता है कि ऋग्वैदिक कंटेंट्स, मतलब rigved में क्या क्या चीज़ें हैं, तो जो वन ज़ीरो टू एट यानी कि hundred hundred and twenty thousand sorry thousand and twenty eight twenty eight hymns हैं जो डिवाइड हैं टेन मंडल में। ठीक है, जो डिवाइड हैं टेन मंडल में। अब बात करें कि what is गोत्र, गोत्र हम किसे कहते हैं, जो हमारे हिम्स को मंडल में डिवाइड किया गया है तो वहाँ से दो से लेकर सात तक के मंडल को हम क्या कहते हैं, गोत्र कहते हैं। बात करें टेंथ मंडल की, tenth mandal is very important और we can say most important mandal, और ये मंडल हमें बताता है पुरुषोक्ता हिम के बारे में, पुरुषोक्ता हिम, और इससे हमें पूरा अंदाज़ा लगता है वहाँ कौन सा जो भी सोसाइटी थी उसमें कौन सा सिस्टम चल रहा था, वर्णा सिस्टम चल रहा था। वर्णा सिस्टम का बेसिकली मीन मीन्स कि सोसाइटी में जो पीपल्स हैं वो चार उसमें डिवाइड, चार चार पोर्शन में डिवाइड थे। पहले हैं ब्राह्मण, next one is Kshatriya, then Vaishya and Shudra के बीच में हमारी सोसाइटी डिवाइड थी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि जो ऋग्वेदा है किसके, कौन इन्हें रिसाइट करता था या कौन इन्हें, कौन इनका जाप करता था, कौन इन्हें गुनगुनाता था, तो वो थे होत्री, होत्री rigved को रिसाइट करते थे। ठीक है, बात करें अगर Samveda, तो Samveda में क्या क्या है, fifteen fifteen hundred and forty nine hymns के बारे में हमें यहाँ बताया गया है, जिसमें और जिसमें क्या है कि जो one one thousand four hundred and seventy two है, ये जो हाइम है कहाँ से, rigved से ही लिए गए हैं, इसमें ही कॉपी करे गए हैं, and it is recited by Udgatri. ठीक है, अब बात करें कि yajurveda, अब पूछा जाता है कि yajurveda किस में डिवाइड है, तो it's majorly divided into Krishna and Shukla Yajurveda, इन दोनों पोर्शन में डिवाइड है। ठीक है, अब बात करें Which is the oldest epic of the world world की ओल्डेस्ट एपिक मीन्स काव्य, सबसे पुराना काव्य कौन सा है? तो वो है हमारी Ramayan, जिसको हम आदि काव्य भी कहते हैं। अब Ramayan देखिए किसके द्वारा लिखी गई थी? ये हमारी वाल्मीकि जी के द्वारा लिखी गई थी। बात करें अगर which is the longest epic of the world mean सबसे लंबा एपिक कौन सा है, सबसे लंबा काव्य कौन सा है? सो it's Mahabharat. And इस Mahabharat सॉरी Mahabharat में क्या है, एटीन चैप्टर्स अवेलेबल हैं। Mahabharat को, पूरी Mahabharat मतलब पूरे एपिक को एटीन चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है और कुछ सेक्शंस में भी डिवाइड किया गया है। Mahabharat किसके द्वारा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी वेद व्यास जी के द्वारा। ठीक है, अब बात करें कि Mahabharat में लार्जेस्ट चैप्टर कौन सा है, सबसे लार्जेस्ट चैप्टर। अब देखिए चैप्टर को संस्कृत में किसमें, कि संस्कृत में क्या परवान बोला जाता है। ठीक है, तो Mahabharat का जो लार्जेस्ट परवान है यानी कि लार्जेस्ट चैप्टर है वो क्या है, शांति परवान। एंड और Bhagwat Geeta है, इसी के एक चैप्टर में से एक एग्जर्ट एक्सट्रैक्ट किया गया है। ठीक है, ये कौन से चैप्टर में से लिया गया है? तो भीष्म भीष्म परवान में से ये लिया गया है Bhagwat Geeta. अब बात करें कि ओल्डेस्ट पुरानिक टेक्स्ट कौन सा है, तो ये है मत्स्य पुराण है, ओल्डेस्ट पुरानिक टेक्स्ट। ठीक है, इस टाइम की अगर बात करें कि जो आर्यन पीपल थे उस टाइम पे कौन सा वार हुआ था, एक वार हुआ था बहुत फेमस है, इट्स दस राजन वॉर। अब देखिए दस राजन वॉर से हमें नाम से ही समझ में आ रहा है, दस राजन मीन्स, दस means ten and Rajan means king. तो दस किंग के बीच ये हुआ था और कहाँ हुआ था, बैंक ऑफ रावी रिवर। ठीक है, अब बात करें यहाँ की सोसाइटी, हम पहले ही पढ़ चुके हैं पुरुषोक्ता हिम से हमें वर्णा सिस्टम के बारे में पता चलता है कि यहाँ की सोसाइटी कैसी थी। तो मेजरली चार पोर्शन में डिवाइड थी कि जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र। बट यहाँ क्या था, मज़े की बात ये थी कि आ, कोई भी रिजिड सिस्टम नहीं था यहाँ, रिजिड नहीं था, बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल जो सोसाइटीज़ का डिवीज़न था वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल था। मीन्स जो अगर कोई व्यक्ति ब्राह्मण है, अगर वो क्षत्रिय में कन्वर्ट अपना रिलीज अपनी अपनी जो कास्ट है अगर वो क्षत्रिय में कन्वर्ट करना, करना चाहता है तो वो कर सकता है। अगर ऐसे ही अगर शूद्र पर्सन है कोई, अगर वो ब्राह्मण बनना चाहता है तो वो अपना अपनी जो कास्ट है उसको कन्वर्ट कर सकता है, क्योंकि उस टाइम पे जो सोसाइटी का डिवीज़न था वो फ्लेक्सिबल हुआ करता था। ठीक है, अब बात करें कि ब्राह्मण्स कौन होते हैं। ब्राह्मण्स वो होते थे उस टाइम के जो गुरु हो गए, गुरु एंड प्राइस्ट।
उस टाइम के ब्राह्मण, ये इन दोनों कैटेगरी को ब्राह्मण में रखा जाता था। बात करें जो क्षत्रिय लोग कौन होते थे, बहुत ज़्यादा पावरफुल लोग होते थे और क्या जो जितने भी लड़ाई हो गई वॉर्स वगैरह इन्हीं के द्वारा लड़ी जाती थी, ठीक है। बात करें अगर वेस्ट में कौन आते थे, वेस्ट में आते थे हमारे मर्चेंट्स और फार्मर्स, मर्चेंट फार्मर और जितने भी जैसे शॉपकीपर वगैरह हो गए, ये सारे आते हैं वेस्ट में, ठीक है। और Shudra is called the lower caste, मतलब सबसे ज़्यादा नीची कास्ट इनमें मानी जाती थी, ठीक है। अब बात करें एक देखिए एक और नई चीज़ यहाँ आती है, शीरा पक्का मोडनम। ये एक क्या है, ग्रेन कुक्ड विद मिल्क, एक तरीके से खीर टाइप की उस टाइम पे एक बहुत फेमस थी कि जो ग्रेन रहते थे, वीट वीट जो गेहूँ रहते थे उनको दूध में पकाया जाता था। उस टाइम का एक फेमस प्रोडक्ट था जो लोगों की डाइट में मतलब डाइट डाइट में हुआ करता था। वेरियस मिल्क प्रोडक्ट भी उस टाइम पे यूज़ किए जाते थे, जैसे कर्ड हो गया और घी, जो लोगों की डाइट में इंक्लूड थे अलॉन्ग विद शीरा पक्का मोडनम, ठीक है। अब बात करें फेमस गॉड या, या लोग वहाँ उस टाइम किसकी वर्शिप करते थे, जो सबसे मोस्ट प्रोमिनेंट गॉड हैं वो हैं इंद्र। सबसे ज़्यादा जो पावरफुल उस टाइम के सबसे ज़्यादा पूजा किए जाने वाले गॉड थे इंद्र। अभी इंद्र कौन थे? गॉड ऑफ रेन मीन्स वर्षा के देवता, ठीक है। Next one is second most god is Agni देवता मीन्स अग्नि गॉड ऑफ फायर, ठीक है। नेक्स्ट बात करें third third most god is Varun. Varun को बोला जाता था और ये कौन थे? गॉड ऑफ ओशंस और वाटर बॉडीज, ठीक है। अब बात करें सावित अब बात करें सावित्री की, ये थी एक गॉडेस और she is known as goddess of light, यानी कि रोशनी की देवी, ठीक है। अब बात करते हैं कि पुषांस कौन थे। पुषान किस किसको बोला जाता था, तो he is the god of marriage, मतलब ठीक है, गॉड ऑफ मैरिज। अब एक और चीज़ कि इस टाइम पे एक प्लांट को भी पूजा जाता था, जैसे हम सोम सोम प्लांट बोलते हैं, और इसी से रिलेटेड हमारे rigved में सोम मंडल भी फॉर्म हुआ है। और ये सोम मंडल 114 हाइम्स जो कि आते हैं नाइन्थ मंडल के अंडर, ठीक है। जो सोममंडल था it's ninth Mandal and इसके अंडर में कितने 114 हाइम्स को रिटन डाउन किया गया था, ठीक है। अब बात करें कि जो सोम प्लांट था एक तरीके का हमें जो एक नशीली ड्रिंक प्रोवाइड करता था, उस टाइम पे बड़ी फेमस थी, लोगों को लगता था इसको पीकर हमें एनर्जी आती है, इसलिए इसको सोम को था जो प्लांट किंग ऑफ प्लांट माना जाता है उस टाइम पे और पूजा भी जाता था, ठीक है। अब बात करें, एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गायत्री मंत्र किसको एड्रेस किया जाता है, मतलब किस गॉड को एड्रेस किया जाता है, तो गॉडेस सावित्री यानी कि जो god of light, goddess of light हैं, उनको, उनको एड्रेस किया जाता है गायत्री मंत्र। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि टाइगर थे जो उस टाइम पे, लायन, एलिफेंट और ऑक्सेस, बुल, ये सारी चीज़ें तो लोगों को पता थी, इनके बारे में लोग बहुत अच्छे से जानते थे, बट जो टाइगर था उस टाइम के लोगों को नहीं पता था कि टाइगर क्या होता है। अब मैंने इस वीडियो में मोस्टली हर चीज़, हर जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, हर चीज़ मैंने कवर कर दी है। बस आपको और एक्स्ट्रा क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है जो रिवर्स थी उस टाइम की, जैसे जो सप्त सिंधु में जो, जो रिवर कंटेन है, जैसे रवि, सतलज, झेलम, ब्यास, ये सारी और इंडस, ये सारी जो रिवर हैं और कुछ और भी हैं, अगर आप बुक से देखेंगे तो आपको मिल जाएँगी। तो इनके जो ऋग्वैदिक नेम हैं, उन रिवर के ऋग्वैदिक नेम हैं, उनको आपको एक बार लर्न करना है, एक बार पढ़ लेना है, क्योंकि वो भी इम्पोर्टेंट है और कौन से रीजन में वो रिवर फ्लो करती है, ये चीज़ भी आपको कवर करना है। So this was all about today. I hope आपको जो कंटेंट है आपके लिए यूज़फुल रहा होगा एंड आपको सब अच्छे से समझ में आया हो। And thanks for watching. For more such video stay tuned with me.